अब गंगा जल मिल रहा है, कोई इसकी कलपना नहीं कर सकता। और हर घर, गंगा जल मिल्रा किभर एक जगा शेहर में गंगा जी नहीं है यह अब हर घर में जाना है, और इनका काम जो है वो बोलता है. कुछ लोग बक्वास करते रहते हैं, कहीं भी डिल्ली में बैट करके कि ये करेंगे वो करेंगे, बिकिन आप सोची कि अभी फालगु नदी का तस्वीर क्या हो? आम तो कहेंगे कि श्राफ की मुक्ति, मान्य मुक्यमंती जी नजीश कुपार जी ने फालगु नदी को दिलाई है, महागड़बंदन सरकार ने दिलाई, तिहाज जो है, ठीकी कहां मानजी जी ने, कि भाई ये पीडिया, सोचेंगे कि ये फालगु नदी, जब इतिहाज जहां देश में कहीं नौक्रिया नहीं दी जारी, वाँ बिहार में नितीजी और मांगटन द्वारा नौक्रिया दी जारी है। मांचल पे उपस्थित, बिहार के मुक्यमंतरी आदर्नीय श्री नितीश कुमार जी, पिहार के पूर्मुक्यमंत्री आधनिय, शी जीतनरम मांजीजी, मान्य सिचाइ मंत्री संजर जाजी, मान्य प्रभारी मंत्री मंसूरी साहर दी, मान्ने मंत्री सुरंदर रियादव जी, मान्ने मंत्री सलवजीत जी, सभी यहां के जनप्रतिनिति गन, पूर विधायक, विधायक, सभी मान्ने अधिकारी, मुकी सच्चिव अमिर सुभानी साहब जी, सिधार जी, संजय अगरवाल जी, सजीव हन्सी, जिला के आई जी, SSP, DM, और मेरे मीडिया के मित्रगन, बड़ी संख्या में यहां माताएं, बेहने उपस्तित है, हमारे सभी यहां अभिवावक मौंग से लेकर के सभी हमारे भाई सबसे पहले, आज पोद गया की धर्ती पर, गया की धर्ती पर, माने मुक्मंत्री जी द्वारा, हर घर, गंगा जल, पहुचे इसकी शुरुवात, माने मुक्मंत्री जी के कर कमलो द्वारा हुई है, इसके लिए हम माने मुक्मंत्री जी को तहे दिल से धन्यवाद देते है और यहां उपस्तित सभी लोगों का स्वागत करते हैं अभिनंदन करते हैं और इसे बड़ा काम क्या हो सकता है दक्षिन बिहार जादतर सुखा से प्रभावित रहा है पानी पीने का संकर्ट से चाई का संकर्ट अब आप समझे कोई कलपना नहीं कर सकता था जहां वाटर टै कितनी बड़ी परिशानी थी और आप कलपना कीजे कि हाज बोत गया गया राजगीर जैसे शहरों में अब गंगा जल मिल रहा है कोई इसकी कलपना नहीं कर सकता है और हर घर गंगा जल मिल रहा है किवल एक जगा शहर में गंगा जी नहीं है अब हर घर में जा रहा है जतने हाउस होल्ड है तो इसकी शुरुवाद माने मुखमंती जी ने अपने ये अपना परिचे इनों ने दिया कि इनका विजन है और इनका काम जो है वो बोलता है कुछ लोग बक्वास करते रहते हैं कहीं भी डिल्ली में बैठ करके कि ये करेंगे वो करेंगे लेकिन आप सोची क कि अभी फाल्गु नदी का तस्वीर क्या हो गया कोई विश्वासी नहीं कर सकता कि ये फाल्गु नदी है जहां इस सीजन में कभी भी पानी नहीं होता था तो हम तो कहते हैं कि सीता जी का श्राप था उसलिए नहीं हुआ लेकिन श्राप जादा दिन नहीं रहता किसी ना तो आम तो कहेंगे कि श्राब की मुक्ति, मान्ने मुक्यमंती जी नजीश कुपार जी ने पालगुन अदी को दिलाई है, महागडबंधन सरकार ने दिलाई है, और यह जो महागडबंधन की सरकार है, यह गरीब जनता के लिए है, यह जो सुसाइटी में अपने बैक बेंचर जो है अपने सोसाइटी के, जो समाज के अंतिर पैदान पे जो खड़े लोग हैं, उनको मुके धारा में लाने की है, यह गरीबों को आगे बढ़ाने की है, समाजिक नाय, धर्दन तेक्ष्टा, समाज में अम अंचैन जो है यह कायम रहे, यह हम लोगों की प्रात्मिक्ता है अब आप देखेंगा, असपतालों की बिश्टिती जो है, पहले जर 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 हुआ करती थी, अब जो है कितना बड़ा सुधार हो रहा है, माने मुक्हमंती जी की नेतित में, चाहिए दवा की बात हो, या पढ़ाई की बात हो, या कमाई की बात हो, या सुनवाई या जा रहा है लेकिन आप लोग सब लोग जानते हैं काम जो करता है उसका प्रचार तो होता है नहीं जो लोग जुमले बाजी करते हैं जो लोग मार्केटिंग करते हैं उसी का प्रचार पसार होता है लेकिन इतिहाज जो है ठीकी कहां मांजी जी ने कि भाई ये पीडियां सोच कि यह फालगू नदी जब इतिहाज पढ़ेंगे कि इसमें तो कोड कोड करके लोग जलची रखता था अब डुक्की लगा रहा है तो यह कारणामा कब हुआ लोग बोलेगा ना कि भाई नितीज जी के द्वारा हुआ महागरबंदन सरकार द्वारा हुआ और हम लोगों को ख मौका नहीं दे अब कुछ लोग तो बोलता ही रहता जंगल राज आ गया पता ही गंगा जी को ले आया गया जंगल राज हो गया लागों के तदाद में निक्तिया पत्र बट रही हैं लोगों को माने मुखमती जी ने अब घोश्रा कर दिया कि अब जो है हर विभागों में जितना रिक्ट परापद है उसको भड़ा ही जाएगा बलकि बढ़ाया भी जाएगा पद भी क्रियेट किया जाएगा तो सबसे बड़ा दुश्मन तो आपका बेरोजगारी था जिसमें न इंदेश में नितीजी और मागट बंदन दौरा नोख्रिय दी जा रही है अब भी सरकारी नौकी, रोजगार के भी जर्वावना है सरकार जो हर एक तरीके से देख रही है तो हम तो इतना ही कहेंगे कि आफ लोग जो इस बात को जो काम हो रहा है आप लोग कहीं भी जाते हैं या बैठते हैं ये टुरिस्ट वाला जगा है जरा बताईए कि कितना काम हो रहा है हर एक चीशी और आप लोग सब लोगों से कहेंगे कि बड़े संख्या में यहां लोग आते हैं उनका स्वागत कीजिए महमान नवाजी कीजिए ताकि बिहार की छवी जो है पुरे देश में ही नहीं बनकी बिदेशों में इसका प्रचार पसार हो तो ज़्शादा समय ना लेते हुए आप सब लोगों को तहे दिल से धन्यवाद दिते हैं उनके तमाम अदिकारी को धन्यवाद देते हैं छितने इसमें इंजीनियस, कॉंट्राक्टर्स लगे हैं और जितने मजदूर भाई लगे हैं उन सब को हम बढ़ने वादे के अपनी बात को समाप करते हैं जैहिन जैबिहार बहुत